नमस्ते किसान भाई और बहनों, krishi gyan चैनल के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है।
किसान भाई और बहनों, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा को आमतौर पर अधिक गंभीर कीट माना जाता है, क्योंकि इसमें कीटनाशकों के प्रति प्रतिरोध विकसित करने की अधिक क्षमता, व्यापक मेजबान क्षेत्र तथा फसल क्षेत्रों में वर्ष दर वर्ष बने रहने की क्षमता होती है।
अगर इसके लक्षण देखें तो पौधे के ऊपरी भाग पर फूलों की बनावट तथा नई पत्तियों के चारों ओर गुच्छे में सफ़ेद से लेकर कत्थई रंग के अंडे पाए जाते हैं। लावा पौधे के किसी भी ऊतक पर भक्षण करते हुए पाया जा सकता है, किंतु मेजबान पौधों पर निर्भर करते हुए इसके फूलों तथा बीजकोशों, बालियों, फलों, फलियों पर आक्रमण करने की अधिक संभावना होती है। छोटा लावा पत्तियों, बढ़वार बिंदुओं या फलों की बनावट को खुरचता है, जिसके कारण कम क्षति होती है। बड़े लावा फूलों या छोटे बीजकोशों, बालियों, फलों, फलियों में छिद्र कर अंदर से खोखला करते हैं, बीजों को नुकसान पहुंचाते हैं और इसे विक्रय के लिए अनुपयुक्त बनाते हैं। खाए जाने वाले छिद्रों के आसपास नम कीटमल देखा जा सकता है। घावों पर द्वितीयक जीवाणुओं का विकास होने से प्रभावित ऊतकों में सड़न पैदा होती है। आर्मीगेरा कृषि में सबसे विनाशक कीटों में से एक है।
हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा गेहूं के अलावा कपास, मक्का, शिमला मिर्च और मिर्च, बैंगन, गन्ना, करेला, चना, सोयाबीन, ज्वार, सेम, आम, दाल, आलू, प्याज, लहसुन, अनार, खट्टे फल, मूंगफली, फूलगोभी, मटर, जौ, टमाटर, काला और हरा चना, तंबाकू, बाजरा, भिंडी, खीरा, गोभी में अटैक करता है।
किसान भाई और बहनों, क्षति हेलिकोवर्पा आर्मीगेरा की इल्लियों के कारण होती है, जो अनेक फसलों में एक सामान्य कीट है। हेलिकोवर्पा आर्मीगेरा कृषि में सबसे विनाशक कीटों में से एक है। कीट तीन से चार सेंटीमीटर के पंखों के फैलाव वाले हल्के कत्थई रंग के होते हैं। आमतौर पर ये पीले से लेकर नारंगी या भूरे रंग के सामने के पंखों वाले होते हैं, जिन पर गहरे रंग की चित्तियों के नमूने होते हैं। पिछले पंख सफ़ेद रंग के होते हैं, जिन पर गहरी शिराएं और निचले किनारों पर गहरे लंबाकार धब्बे होते हैं। मादाएं मुख्यतः ऊपरी पौधे के ऊपरी भाग पर फूलों या पत्तियों की सतह पर एकल या समूह में गोलाकार सफ़ेद से अंडे देती हैं। परिपक्वता की अवस्था पर निर्भर करते हुए लावा जैतून जैसे हरे से लेकर गहरे लालिमा लिए हुए कत्थई रंग का होता है। उनका शरीर छोटे काले धब्बों से भरा होता है और उनके सिर गहरे रंग का होता है। परिपक्वता के बाद के चरणों में पीठ तथा साइड्स पर रेखाएं तथा धारियां विकसित होती हैं। जैसे ही ये परिपक्व होते हैं, ये मिट्टी में प्यूपा बनाते हैं। आमतौर पर इनकी आबादी फल, फली, बीजकोश के विकास के दौरान चरम पर होती है, जिसके कारण उपज की भारी हानि होती है।
रिकमेंडेशंस, हम रोग के शुरुआती चरणों में या जब फसल कटाई के करीब हो तो जैविक नियंत्रण विधियों का पालन करना चाहिए। रोग के अधिक उन्नत चरणों में कृपया रासायनिक नियंत्रण उपायों का पालन करें। एक ही समय में विभिन्न उत्पादों को मिलाना या लगाना अनुशंसित नहीं है।
जैविक नियंत्रण। अंडों पर आक्रमण करने के लिए पुष्पीकरण के आरंभ होने के समय ट्राइकोग्रामा कीट किलोनिस या ब्राजीलियंसिस का इस्तेमाल किया जा सकता है।
माइक्रोप्लाइटिस, हेट्रोपल्मा तथा नेटलिया कीट लावा पर जीवित रहते हैं। शिकारी कीट big eyed bug, glossy shield कीट, स्पाइंड शिकारी शील्ड कीट, चींटियां, मकड़ियां, ईयरविग, झींगुर तथा मक्खियां लावा पर आक्रमण करते हैं और इसलिए इन्हें बढ़ावा देना चाहिए।
लावा को नियंत्रित करने के लिए spinosad, nucleopolyhedrovirus, NPV, Metarhizium anisopliae, Beauveria bassiana या बैसिलस थुरिंजिएंसिस पर आधारित जैव कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए। वानस्पतिक उत्पाद जैसे कि नीम का तेल, नीम के बीजों का एक्सट्रैक्ट 5%, मिर्च या लहसुन का कलियों के निकलने के समय पत्तियों पर छिड़काव के रूप में प्रयोग किया जा सकता है।
Chemical control. इसमें केमिकल कंट्रोल की बात करें तो हमेशा एक समेकित दृष्टिकोण इंटीग्रेटेड अप्रोच अपनाएं। लाभप्रद कीटों को प्रभावित किए बिना खेतों को कीटमुक्त करने के लिए चुने हुए कीटनाशकों से उपचार सर्वश्रेष्ठ उपाय है। अंडों तथा लावा के लिए निगरानी रखना महत्वपूर्ण है क्योंकि इल्लियां कीटनाशकों के उपचार के प्रति अधिक प्रतिरोधी होती जा रही हैं। क्लोरेंट्रेनिलिप्रोल, क्लोरोपायरीफॉस, साइपरमेथ्रिन, अल्फा और zeta cypermethrin, emamectin benzoate, esfenvalerate, flubendiamide, methomyl या इंडोक्साकार्ब पर आधारित उत्पादों आमतौर पर ढाई मिलीलीटर प्रति लीटर के हिसाब से प्रयोग किया जा सकता है। पहली बार प्रयोग पुष्पीकरण फ्लावरिंग के समय किया जाना चाहिए तथा उसके बाद 10 से 15 दिनों के अंतराल पर छिड़काव किया जाना चाहिए। कम मूल्य की फसलों पर रासायनिक उपचार किफ़ायती नहीं रह सकता है।
किसान भाइयों और बहनों, आशा करते हैं आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा। किसान भाइयों और बहनों, वीडियो को लाइक करें, अपने किसान मित्रों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।